और अभी मैं आपको IIT के लिए जो महतपुर्ण प्रस्न हैं उनको मैं पूछने वाला हूँ और उसका आंसर भी बताऊंगा लेकिन जर्श्ट थोड़ी देर बाद लेकिन पहले हम आपको मौका देंगे कि क्या आप इन प्रस्नों का आंसर आप आसानी से दे सकते हैं अगर आ कि तयारी कर रहे हैं जी मेन और जी अर्भांस का तो सबसे पहले हम आपको चैपटर का नाम बता देते हैं और वह चैपटर का नाम भी अगर आपको याद है तो हम समझेंगे कि आपने इन्सियाटी की किताबों को पढ़ा है उस चैप्टर का नाम है जनरल प्रिंस्पल्स and processes of isolation of elements general principles and processes of isolation of element इस चप्टर का नाम है General Principles and processes of isolation of elements. यह है चप्टर का नाम General Principles and processes of isolation of elements यह NCRT में लिखा हुआ है तो क्या सबसे पहला जो इसमें concept है वह concept है objective questions में पूछा जाता है और वह question है पहला question है ओर्स का कि कैसी टे राइट is the or of? filling the blanks question लिखते हैं आपको कैसी टे राइट is the or of dot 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 आप बताईए कि कैसी टे राइट जो है और है किस element का अगर आप answer देते हैं तो आप आप आएटी के तयारी करते हैं और यहां प्रस्न पूछा गया है 1980 में कब पूछा गया है तो 1980 में पूछा गया है किसमें पूछा गया है तो क्या आप answer दे सकते हैं प्रस्न का तो अभी आप नहीं बताएंगे थोड़ी देर के बाद दो ऊण का अंसर चलिए दूसरह प्रस्न का है यह था आपका पहला प्रस्न और अब पूछेंगे आपका दूसरा प्रस्न दूसरा परस्न काई आप answer के लिए तैयार हों और दूसरा प्रस्न है कि एं ठर्मों प्रोसेसं इंधर माइश को निफिए युज एज नेसिवत इन थर माइट प्रोशेस दस यहां पर भरेगा, is used as reducing agent. आप सोच कर बता सकते हैं, if you have the concept of both this question, अगर आप IIT के तयारी करते हैं, और यह भी प्रस्चन पुछा गया है, उनिस्वासी में. यह भी प्रस्चन पुछा गया है कब, तो उनिस्वासी में. तीसरा question, in the basic bessemer process for the manufacture of steel, तीसरा question, in the basic bessemer process for the manufacture of steel. steel, manufacture of steel, the lining of the converter is made of the lining of the converter is made of dot, dot, dot है, और यहां पर एक dot है. इस फिलिंग the blanks के बाद फिर लिखा हुआ है, the slag formed, consists of, तो लिखें, the slag, this slag, formed, consists of, dot, dot, dot. यह है आपका तीसरा question, और यह भी पूछा गया है. यह भी प्रस्चन पूछा गया है, और यह पूछा गया है, 1980 के IIT में, आप बता सकते हैं कि क्या इसका अंसर होगा. Next question है, आपका जो की चौथा नमर प्रस्चन हम लिखेंगे आपके लिए, और वह प्रस्चन है, इन एक्सेक्टिव मेटलर्जी ओफ जिंक, पार्सियल फ्यूजन, पार्सियल फ्यूजन, आपको बताना है, तो चलिए चोथा question हम आपके लिए लिखते हैं, और आपको बताना है उसका जवाब. इन एक्स्ट्रक्टिव, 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 इन एक्स्ट fusion of ZNO with coke is called dot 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 आपको बताना है इसमें दो फिलिंग द ब्लैंक्स है पहला असमेल्टिंग, दूसरा कैल्सिनेशन, तीसरा रोस्टिंग और चौथा सिंटरिंग चौथा सिंटरिंग तो चार आपको दिये गए हैं पहला यहां असमेल्टिंग, दूसरा कैल्सिनेशन, तीसरा रोस्टिंग और चौथा सिंटरिंग तो क्या यह कौज्सिन्ग आपको यह कॉशेंस का अंसर आप दे सकते हैं, या इस कौशेंस का अंसर दे सकते हैं, यहां पर आप भर सकते हैं या यहां पर आप भर सकते हैं या यहां पर भर सकते हैं तो एक, दो, तीन, चार, पांच और चह चह आपको बताना है और हम देखना चाहते हैं कि क्या आप इसे भर पाते हैं कि नहीं भर पाते हैं और यह भी question पूछा गया है 1988 में IIT में तो if you are preparing and if you are the aspirant of IIT, JE, MAIN and ADVANCE, you have to solve all these questions without doing any late within the limited time with 100% correctness. After that, you can be easily selected in the G-MAIN with ADVANCE. तो चलिए, आप इसको solve कीजिए, बताईए, तब हम आपके साथ फिर डिस्कुस करें.